नमस्कार, Bhiwani_Halchal में आपका स्वागत है। इन दिनों भिवानी ज़िले की बात करें तो लंपी बीमारी है, एक पशु रोग जिसको कहते हैं, चर्म रोग है। लगभग 700 से 800 केस भिवानी ज़िले में सामने आए हुए हैं। ये बीमारी क्या है, इससे बचाव कैसे किया जाए, लक्षण क्या हैं इसके, और आवारा पशु हैं, गौशालाओं में जो पशु हैं उनको लेकर के क्या हिदायत हैं, वो हम जानने का प्रयास करेंगे। पशु चिकित्सक डॉक्टर सुभाष से बातचीत करेंगे, साथ ही गौ सेवक संजय परमार से भी बातचीत करेंगे। इनका क्या क्या मत है, क्या क्या कहना है, आइए आप जानिए। एहतियात के तौर पर पशुपालक क्या करें, या किस प्रकार की बीमारी है, संक्रमण की है या अफवाह है, इसको लेकर के हम स्पष्ट करेंगे। डॉक्टर साहब स्वागत है आपका, क्या कहना चाहेंगे?
सर ऐसा है, जो लंपी स्किन जो डिजीज है, LSD बोलते हैं इसको, ये एक वायरस द्वारा होती है। और ये जो वायरस है ये टिक्स, चिच्चड़ जो होते हैं, मच्छर और मक्खी, इनके द्वारा फैलता है। तो सबसे पहले तो इससे बचाव का यही तरीका है कि अपने घर में मक्खी, मच्छरों और चिचड़ों का, उनकी रोकथाम, उनको मारने का उपाय सोचो, ठीक है। फोगिंग करवाओ, इंसेक्टिसाइड है वो उसका स्प्रे करवाओ। और दूसरा है इसके लक्षण। इसमें क्या होता है कि ये बीमारी आते ही पशु को तेज़ बुखार होता है और उसके शरीर पे गांठें पड़ जाती है, ठीक है, और वह हार्ड होती है, बड़ी हो जाती है, पेनफुल होती है। थोड़े टाइम बाद क्या होता है, गांठें फूट जाती है। फूटने के बाद उसमें रेशा वगैरह हो जाता है, दूसरे जो बैक्टीरिया कीटाणु है उनका संक्रमण हो जाता है, उससे फिर पेनफुल सिचुएशन बन जाती है पशु की। अच्छा, उसके लिए क्या करना है कि जो उनकी ड्रेसिंग करनी पड़ेगी, जो लाल दवाई है उससे उनको वाश करो ढंग से। और जो भी अगर इस तरह के केस आए तो संबंधित जो पशु चिकित्सक है उनसे मिलें और वे जो सलाह दें उस हिसाब से अपना इस बीमारी के रोकथाम का उपाय करें।
ये डॉक्टर साहब फैलती है या क्या, जैसे कि अफवाह फैली हुई बाज़ार में, ये फैलने वाला है संक्रमण, या जैसे कोरोना टाइप में लोग मान के चल रहे हैं, पशुओं में फैलती है या कोई मानवीय आधार पर भी कहीं जाती है, ये थोड़ा सा हम इसलिए स्पष्ट करना चाहते हैं, लोगों में भ्रम ना रहे किसी भी सूरत में।
ऐसा है, ये संक्रमण का रोग है, ये एक पशु से दूसरे पशु में फैल जाता है। एक पशु अगर एक बाड़े में 10 पशु है, वहाँ एक भी केस आ गया तो सारे सारे उसमें एक्सपोजर हो जाते हैं उस बीमारी के लिए। तो ऐसा होता है कि हम वैक्सीन भी ऐसे वैक्सीन करते हैं तो सारी हिस्ट्री लेते हैं, पशु को बुखार या फिर इस तरह के नोडुल बन रहे हैं किसी में तो उनमें वैक्सीन नहीं करते हैं, क्योंकि एक्सपोजर हो ही गया उनमें, तो उनमें अपने आप ही जैसे रोग प्रतिरोधक जो क्षमता है वो अपने आप उत्पन्न हो जाती है, ठीक है जी। और दूसरा है कि ये आदमी में नहीं फैलता है, ठीक है। मक्खी एक जो इन्फेक्टेड पशु है जिसमें ये बीमारी आई हुई है, उसको काट के मक्खी अगर दूसरे हेल्दी पशु को काटेगी तो वो बीमारी उसमें चली जाती है।
ये गौ सेवक हैं, ये कह रहे हैं कि भाई इस प्रकार की एक पशु से दूसरे पशु में नहीं जाती, उनका अलग मत है, आपका अलग है, क्योंकि आपका तो ऑथेंटिक है, इसलिए हम जानना चाहते हैं। वो कहते हैं कि भाई हम जगह जगह सेवा कर रहे हैं लेकिन ये फैलती नहीं एक दूसरे पशु में।
नहीं फैलती नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि जो शरीर में जो गांठें आती है वो सारे पशुओं में आए। एक पशु में गांठ होती है क्योंकि उसकी जो इम्यूनिटी है वो डाउन है, इम्यूनिटी नहीं है उसमें। अगर किसी पशु में इम्यूनिटी ठीक है तो उसमें गांठें वगैरह इस तरह के ज़्यादा कोरोना टाइप का ही है। मान लो कोरोना में क्या होता है, अगर हम वैक्सीन वगैरह ढंग से लगवा ली हमने, अगर संक्रमण आ भी गया तो वो उतना हानिकारक नहीं होता जितना शुरू में था। तो रोग प्रतिरोधक क्षमता के ऊपर डिपेंड करता है ये सारा कुछ।
आम आदमी या पशुपालक क्या करे, जैसे मान लो कहीं लक्षण दिखाई दे गए या बाजार में कहीं दिखाई दे रहे हैं, तो क्या करना चाहिए आम आदमी को?
आम आदमी को सबसे पहले तो अपने पशुओं को जब तक ये बीमारी चल रही है घर से बाहर मत निकालो, ठीक है, ताकि वो दूसरे जो आवारा पशु है उनके कॉन्टैक्ट में ना आ सके। अगर ये बाहर चले गए, बाहर मक्खी मच्छर ज़्यादा है, फोगिंग करवा दी गई है पूरे शहर में, डीसी के ऑर्डर से सारे शहर में फोगिंग भी हो गई है। इसकी रोकथाम के लिए हम प्रयास भी कर रहे हैं, डेली की हमारी रिपोर्ट होती है, ठीक है। तो इससे बचाव का एक तो ये तरीका है कि जो पशु है अपने घर में रखें। दूसरा, अगर किसी में आ जाती है इस तरह के लक्षण तो संबंधित पशु चिकित्सक को सूचना दो, वो ट्रीटमेंट करेगा उसका।
लगभग कितने भिवानी में कोई केस आए होंगे आपके नोटिस में? कोई
भिवानी में, भिवानी डिस्ट्रिक्ट की बात करता हूँ मैं, 700-800 के करीब केस है।
सिचुएशन काबू में है, कोई हम यूँ नहीं कह सकते कि भाई कोरोना की तरह कोई डर भय वाली बात नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
संजय जी, स्वागत है आपका। ये किस प्रकार की बीमारी है, जैसा आपको पता है, कैसे इसको काबू का पाया जा सकता है? आप पशु चिकित्सकों के संपर्क में भी हैं, क्या है ये सारा?
ऐसा है जी, हमारे हिसाब से सिर्फ कोरी अफवाह है, अभी संक्रामक बीमारी है, अफवाह ज़्यादा है, लोग भ्रम ज़्यादा पाल रहे हैं। और हमारे इसमें कुछ हद तक जो भ्रम में इसमें हाथ है वो हमारा एक तो दुष्प्रचार का भी है, और एक हमारे जो अधिकारी हैं, उच्च अधिकारी, उच्च पशु चिकित्सा विभाग से जो जुड़े हुए हैं, उनको भी थोड़ी सी दिखना चाहिए, इनको क्लियर करना चाहिए इस बारे में। हमने जो प्रैक्टिकली की है ना, उसमें के हिसाब से 1% भी ये संक्रामक रोग नहीं है, ये फैलने वाला नहीं है, क्योंकि हम लगातार ग्राउंड लेवल की हम सेवा कर रहे हैं। तो हमारे पास लंपी जो ग्रस्त बीमारियां जो हमारे पास केस है वो हमारे पास ऑलरेडी है। अब इन्होंने जो बताया था कि भाई हम अलग रखो, हमने अलग रख रखा है और हम उनकी सेवा करके यहाँ भी सेवा करके हैं, बिल्कुल नहीं फैलती। अभी हमारे पास एक केस है डाबर कॉलोनी के अंदर, वो उसके खुद की लंपी, उसके पास 3 गायें हैं, एक भैंस है, वो लंपी से उसके ग्रसित हो गई थी उसकी गायें तो, लेकिन उसने फिर भी है ना, कोई मतलब नहीं है उसको, उसने अलग किया।
आप कल आप जाके दिखा सकता हूँ मैं उसको ना, तो उससे दूसरी गायों में आई, नहीं तो वो भी चाहता तो निकाल सकता था। तो इस भ्रम की वजह से लोग है ना, डर की वजह से अपनी गायों को बाहर निकाल रहे हैं। हमारा कहने का मकसद ये है। और गौशाला वाले ले नहीं रहे। कमाल की बात है, किसी गौशाला में जाते हैं तो वो कहते हैं नहीं हमारे को अब हम इसको नहीं लेंगे, बाहर वाली गाय को नहीं ले रहे, एक्सीडेंट गाय बीमार वालों को नहीं ले रहे हैं। तो ये इस भ्रम की वजह से ये जो स्थिति बनी है उससे हम प्रार्थना करते हैं कि स्थिति से उबारा जाए और इन लोगों को है ना कहते हैं भ्रम ना पाला जाए। ये गायें, ये बीमारी है, हो जाएगी ठीक, नीम के पानी से फिटकरी के पानी से नहलाओ और थोड़ा सा जो डॉक्टर बता रहे हो वैसे ट्रीटमेंट करो, ठीक हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। इसकी तो एक बात और, मृत्यु दर बहुत कम है। आप अगर इतना ही अगर खतरनाक बीमारी हो तो इसकी मृत्यु दर बहुत ज़्यादा हो जाती है। मृत्यु दर नहीं है साहब इसकी, और लोग गलत डर रहे हैं। हम कहते हैं 1% बीमार डरो। हम लंपी गायों के साथ, लंपी बीमारियों के साथ हम चलते भी हैं, हम उनके साथ सेवा भी कर रहे हैं, हम उनको यहाँ पे गौशाला में भी लेके आ रहे हैं, कोई मतलब नहीं है। एक भी गाय हमारी देखो, ये इतनी गाय है हमारी, देख लो इसमें एक भी गाय हमारे साथ ग्रसित हो तो बताओ, और सारे लड़की लंपी का सेवा कर रहे हैं यहाँ पे अलग से हमारे पास।
इसके लक्षण क्या हैं? जैसे शुरुआत में आमतौर पर आवारा भी जो बाज़ारों में घूमते मिलते हैं पशु, कैसे बचा जाए, कैसे उपचार किया जाए, देसी कैसे किया जाए और अंग्रेजी दवाओं से किस प्रकार से कहाँ से सहायता ली जाए?
ऐसा है जी, इसका जो आप बता रहे हो देसी, ये जो शहर में भी 3-4 केस ऐसे हैं जो घूम रहे हैं। अगर ऐसे ही अब वो कई केस ऐसे थे जिनको हम उठा नहीं पाए, तो अगर ऐसी ही इतनी ही अगर वो संक्रामक होती तो अब तक और को भी कर देती वो। हमारी गौशाला में हमारे को भी हो जाता है, उनको भी हो जाता है, लेकिन नहीं हुआ। तो ये रही देसी की इलाज की बात, तो इसमें सबसे पहले तो नीम का पानी और फिटकरी का पानी यही हम यूज़ कर रहे हैं, इसको लाओ। और जो डॉक्टर बता रहे हैं एविल का और एंटीबायोटिक का इंजेक्शन लगा दो। और दूसरी बात, अगर आप देसी का इलाज करो तो देसी का तो आजकल है ना काफ़ी ज़्यादा आप देखोगे भरमार पड़ी है। तो भाई इलाज का तो ऐसा है कि जिसका लाग जाओ तुक्का, बाकी मेरे हमारे हिसाब से तो कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। ये एक संक्रामक जो इसकी स्किन की बीमारी है, ठीक हो जाती है, कोई खास बात नहीं। पिछली बार भी ठीक हुई थी।
बाज़ारों में जैसे कि आवारा पशु घूम रहे हैं, आम आदमी को उनकी कैसे सहायता करनी चाहिए, कैसे उनका सहयोग करना चाहिए, घबराने की बजाय क्या करना चाहिए?
घबराने की बजाय ऐसा है जी, इसके ऊपर जो फोड़े होते हैं, छोटे छोटे फोड़े शुरू होते हैं, वो फोड़े बन के ना और फिर वो ज़्यादा बड़े हो जाते हैं। बड़े होने के बाद अगर थोड़ा सा उनको अगर मान लो नहीं किया जाए तो वो ज़्यादा वो फूट जाते हैं। तो इसका अगर हो सके तो घर पे अपने नीम का पानी उबालो, फिटकरी का पानी उबालो, ज़्यादा ना करो तो भाई अपने गिलास भर के घेर दो। अगर फवारा है तो फवारा डाल दो, और नहीं है तो हमारे को बताओ, हम करेंगे मदद। हम अपने गोरक्षा दल भिवानी की टीम 24 घंटे तैयार रहती है।
भिवानी में कितने लगभग इस प्रकार के पैसे ये आए होंगे आपके सामने, संख्या की बात करें तो?
हमारे पास अभी फ़िलहाल 3-4 केस है हमारे पास, ज़्यादा इतनी बड़ी बात नहीं है, अभी 4 केस है हमारे पास और वो हमने अलग रख रखे हैं। और अभी एक केस जित्तू वाला का आया है, वो अभी खुला ही है, तो अभी उसको हम असल में क्या है, गौशाला वाले लेने से मना करके अब क्या करें।
अब गौशाला में आप जाते हो, गौशाला में भी है कोई शिकायत?
अब वो तो गौशाला वाले बताएंगे, लेकिन हमारे से जो बाहर की गाय है वो लेने से मना कर दिया बड़ी गौशाला, क्योंकि हमारे पास तो जगह नहीं है। हम बड़ी गौशाला में लेके जाते हो तो कहते हैं भाई हमारे पास मत लाओ। वो भी डर रहे हैं, आम पशुपालक भी डर रहा है, जबकि डरने की बात नहीं है मेरे ख्याल से।
उपमंडल पशु चिकित्सालय के सामने एक लघु, ये कह सकते हैं पशुओं की पशुशाला कहें या चिकित्सालय कहें, यहाँ पर संजय परमार गौ सेवक हैं जिनसे हमने बातचीत की। ये आप देखेंगे पुल के नीचे और ब्रिज के नीचे एक छोटी लघु गौशाला बनी हुई है। आप हमारे साथ जुड़े रहिए, एक और नए विषय के साथ जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।